हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका थिंक आईएएस में। थिंक आईएएस में आज हम देखने वाले हैं pakistan को एक नया टैग मिला जिसके लिए वो UNGA United Nation General Assembly में बहुत मेहनत कर रहे थे India को लेम सेम करने की, बट एक्चुअली ये उनके ऊपर उल्टा पड़ा है। pakistan को टैग दिया है Joe Biden ने most dangerous country in the world. अब ये खिताब उन्होंने एक्चुअली रसिया को भी नहीं दिया जो कि इस समय यूक्रेन के साथ वार पे है। और ऐसा करते हुए जियोपॉलिटिकल क्या कंपल्सन्स पड़ेंगे world के ऊपर और इससे pakistan को क्या-क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, हम इसके बारे में डिटेल से जानकारी लेते हैं। तो आप ये यूएनजीए का हॉल देख रहे हैं। एक्चुअली यहाँ पे थर्टीन्थ ऑफ टेन टू थाउजेंड ट्वेंटी टू को एक मीटिंग में ये डिमांड किया गया यूनाइटेड स्टेट्स एंड यूए के द्वारा कि हम सब मिलकर के वोट करेंगे अगेंस्ट रसिया ने जो इलीगली ऑक्यूपाई किया है चार एरिया को यूक्रेन के। लेकिन यहाँ पे जब वोटिंग हुई तो India तो एब्सटेन कर गई, साथ में pakistan ने भी यहाँ पे फैसला किया कि वो आखिरकार रसिया का साथ देंगे और वो भी एब्सटेन कर गया, जबकि उसे यूएस के थ्रू अभी एफ सिक्सटीन मिला था। और एफ सिक्सटीन मिलने के साथ उन्हें ये भी हुआ था कि जो जर्मनी में गए थे बिलावल भुट्टो, जाने के बाद वहाँ पे जर्मनी के जो एम्बेसडर हैं उन्होंने आकर के सामने आके बोला कि India को अपने आप को संभालना चाहिए, केस फायर करने से रोकना चाहिए जम्मू एंड कश्मीर में। तो ये एक बहुत ही प्रोवोकेटिव बयान था जो कि उन्होंने India के अगेंस्ट दिया था। लेकिन इन सब के बाद भी जब वो अगेंस्ट गए तो Joe Biden को खुल के सामने आना पड़ा और उन्हें ये बोलना पड़ा। अगर आप देखो तो ये pakistan को ये टैग जब Joe Biden ने दिया है तो इसके साथ क्या-क्या वर्ड्स बोले वो बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, because ये रियली pakistan के लिए फ्यूचर में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा एज ए गवर्निंग नेशन, और उनकी जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है उसके ऊपर ये सीधा सीधा सा एक बड़ा सा तमाचा है। तो यहाँ पे उन्होंने बोला है most dangerous country in the world, और ये बोलते हुए उन्होंने ये बोला है कि आप अगर रसिया और चाइना के साथ अगर देखो तो प्रॉक्सिमिटी करके ये कंट्री कुछ भी कर सकती है। और उन्होंने ये भी बोला है कि एक्चुअली इस कंट्री का अभी कुछ भी फाइनल नहीं किया जा सकता, because यहाँ पे कौन कंट्रोल कर रहा है पूरे के पूरे पॉलिटिकल स्पेयर को, ये क्लियर नहीं है। अब आप वहाँ पे देख रहे होंगे टेररिस्ट हाफिज सईद जैसे वो लोग कुछ कमेंट देते हैं और ब-, जो जनरल बाजवा हैं उनका कुछ अलग कमेंट होता है। तो यहाँ पे Joe Biden का सीधा सीधा डर है कि कहीं अगर उनकी जो न्यूक्लियर पावर है वो अगर टेररिस्ट के हाथ में चले गई तो उसका रसिया गलत यूज कर सकता है यूक्रेन के वार के टाइम में। अब अगर खुद आप एग्जाम्पल के तौर पे देखो कि रसिया ने ये काम करवा लिया वहाँ के टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से और एक मिसाइल फायर करवा दी यूक्रेन के ऊपर, तो अगर ऐसा कुछ होता है तो वो बोलेंगे कि ये तो हमारा काम था ही नहीं, ये काम तो टेररिस्ट ने किया। अब जब उसे वो कंट्रोल ही नहीं कर सकते तो उनके पास है ही क्यों। तो इसके साथ आप ये न्यूज़ में देख सकते हो व्लादिमीर पुतिन को और ये है जाई जिनपिंग, आप सभी जानते होंगे इनको। तो एक्चुअली ये जो है As a specially China Pakistan को प्रॉक्सी स्टेट यूज करता है। आप आप पूछेंगे प्रॉक्सी स्टेट होता क्या है? प्रॉक्सी वो स्टेट होता है दोस्तों जो कि, कि कोई भी कंट्री अपने काम के लिए दूसरे कंट्री से यूज करवाता है। और चाइना का एक और प्रॉक्सी स्टेट है जिसका नाम है नॉर्थ कोरिया। तो आप सब जानते होंगे कि नॉर्थ कोरिया बार बार यूएस और जापान को डराता रहता है कि हम आपके ऊपर मिसाइल छोड़ देंगे। तो अब आप खुद सोचो वो बार बार ऐसा करता क्यों है और किसके दम पे करता है। यही अभी सिचुएशन है pakistan की। pakistan ना इधर का रहा ना उधर का रहा। स्विंग स्टेट एक पर्टिकुलर नाम है जिसे देना चाहिए और ये कुछ दिन पहले India को ही पड़ा था, लेकिन India को अलग मकसद से पड़ा था। यहाँ पे pakistan का ये है कि pakistan को जिधर जो भी ज़्यादा पैसा देगा उधर भाग जाता है। आप 1947 से अभी तक देख रहे हो, जब अफगानिस्तान में मेनली वार चला था सोवियत यूनियन के द्वारा, तो वहां पे पैसे खिलाए यूएस ने, तो वो यूएस का साथ देने लगा। अभी चाइना पैसे खिला रहा है तो वो चाइना का साथ देता है घूम फिर के। इसीलिए pakistan के भरोसा नहीं किया जा सकता, इसीलिए उसको मोस्ट डेंजरस कंट्री का टैग दिया गया है। इसके साथ आप एक क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, आप इसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा क्योंकि मैं इससे रिलेटेड डिटेल सारे के सारे आपको वीडियो के अंत में दूंगा। India global rank in global hunger index, आपके पास चार ऑप्शन है, 124, 107, 104 और 117। आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा और वीडियो के खत्म होने से पहले मैं इसकी पूरी डिटेल दूंगा, इसकी ऑर्गेनाइज कौन करता है, इसका ऑर्गेनाइजेशन को हेल्ड कौन करता है और इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन। तो एक्चुअली न्यूज में है क्या, joe biden ने जब ऐसा बोला है तो most dangerous nation in the world बोलते हुए उन्होंने ये कोट किया कि डेमोक्रेटिक कांग्रेसियल कैंपेन जो हुई थी और जो रिसेप्शन ऑन फ्राइडे, उसमें उन्होंने ऐसा बोला। और ये सिर्फ डेमोक्रेटिक पार्टी नहीं बोली है, इवन रिपब्लिकन उन्होंने दोनों ने मिल के बोला है। और एक है आर ओ खन्ना जो कि एक्चुअली इंडियन ओरिजिन है, उन्होंने इस बिल को कांग्रेस की तरफ से बाहर लाया और ये तब जाकर के पब्लिश हुआ। और joe biden ने ऐसा बोला। आर ओ खन्ना ही वो है जिन्होंने एक्चुअली सऊदी अरेबिया के अगेंस्ट स्टेप लेने के लिए joe biden को बोला है। तो इनकी अभी कांग्रेस में काफ़ी चल रही है और ये काफ़ी रैशनल बिल लाते हैं। और इन्होंने बाइडेन ने इसके साथ ये भी बोला most dangerous nation in the world तो है ही, लेकिन न्यूक्लियर वेपन जो है विदाउट एनी cohesion है। आप इस वर्ड को देखिए, cohesion का वर्ड यहाँ पे यूज किया गया है कि आखिरकार वहां पे कौन सा स्टेट एक्टर भाग ले रहा है पूरे के पूरे नेशन को गवर्न करने में। अगर आप देखो तो एक तरफ आतंकवादी हैं और दूसरी तरफ टेररिज्म के साथ वहां पे फिर आता है रोल, वहां पे आप सब जानते हैं उसका नाम, वो है एक्चुअली वहां की आर्मी। और आर्मी और टेररिज्म दोनों प्रॉक्सी स्टेट मिल करके नेशन गवर्न करते हैं बिहाइंड से। तो यहाँ पे जो भी होता है, यहाँ पे गवर्नमेंट बस एक माउथपीस बन के रह गया। इसीलिए India बार बार बोलता रहा है कि with terrorism we are not going to talk in Pakistan. और आपने इससे पहले कई सारे कमेंट्स भी देखे होंगे हमारे फॉरेन अफेयर्स मिनिस्टर्स के, उन्होंने बोला कि आखिरकार हम pakistan जाएं और किससे बात करें हमें समझ में नहीं आता, बिकॉज एक तो वहां पे हो गई आपकी आर्मी, टेररिज्म और तीसरी गवर्नमेंट। तो एक्चुअली में किससे बात करके आपका मामला सुलझे ये क्लियर ही नहीं है। यही प्रॉब्लम है जो कि joe biden को नजर आया और उन्होंने बोला कि pakistan विदाउट cohesion है, उस नेशन में कौन पर्टिकुलरली पावर में है किसी को नहीं पता।
तो इन सारी बातों को बोलते हुए उन्होंने ये भी बोला है कि ये इम्पैक्ट करेगा पूरे के पूरे ग्लोब के ऊपर, बिकॉज pakistan के पास न्यूक्लियर पावर है। और आप सब जानते होंगे आखिरकार नॉर्थ कोरिया ने जितनी बार नहीं बोला है कि न्यूक्लियर ब्लास्ट कर देगा, उससे ज़्यादा बार pakistan बोल चुका है India को कि वो न्यूक्लियर ब्लास्ट कर देगा। तो इससे वाशिंगटन की टाई के फ्यूचर के बारे में तो तय ही हो जाता है। फिलहाल इंटरनेशनल रिलेशन याद रखिएगा नेशनल इंटरेस्ट डिफाइन करता है, इसलिए यूएस कल को क्या मूव लेता है हम इसके बारे में सर्टेन नहीं है, पर फिलहाल के लिए तो अभी pakistan के लिए बहुत ही ज़्यादा अगेंस्ट है, इससे pakistan और भी ज़्यादा आइसोलेट हो जाएगा। आप इस वर्ल्ड को देख सकते हैं, ग्लोब को, ये रही हमारी प्यारी कंट्री और यहाँ से ये रहा pakistan हमारे बगल में। अब pakistan का आप लोकेशन जरा बस गौर कीजिएगा कि ये चाइना के नज़दीक भी है और यहाँ पे रसिया के नज़दीक भी है, और इसके साथ होने के साथ ये गेटवे है सेंट्रल एशिया के लिए, एक मेन कंट्री है यहाँ पे, और जहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती रहती है, और यूनाइटेड स्टेट्स इससे कितना ज़्यादा दूर है। तो ऐसी कंट्री जो कि जियोपॉलिटिकली बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसीलिए pakistan इंपॉर्टेंट हो जाता है ऑल ओवर वर्ल्ड के लिए। मामलों में जैसे अफगानिस्तान हो गया जो कि हमेशा से वार टॉर्न रहा है, और India को प्रॉब्लम क्रिएट करने के लिए चाइना के लिए और रसिया के लिए कि यहाँ पे जो भी आता है वो जाएगा अफगानिस्तान में वार करने के लिए, तो वो साथ दे सके और कभी-कभी उसका यूज भी कर सके। और उसके बगल में पड़ती है एक्चुअली यहाँ पे अरबियन सी। अरबियन सी के साथ आपने ऑलरेडी देखा होगा हमने पोर्ट डेवलप किया है ग्वादर पोर्ट, और ग्वादर उसके बाद यहाँ पे चाइना का भी इन्वेस्टमेंट चल रहा है। तो इन सारी चीज़ों के साथ pakistan का स्ट्रेटजिक लोकेशन जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हर एक कंट्री के लिए, जिसका हर एक कोई फ़ायदा उठाना चाहता है। और pakistan अपनी नेशनल सोवरेनिटी को कभी आगे नहीं रख पाता है, जिसके वजह से वो हमेशा यूज होता है और प्रॉब्लम में ही रहता है। अभी तक देखिए इंडिपेंडेंस के बाद उन्हें बहुत सारी फंडिंग मिली, लेकिन फिर भी वो सस्टेन नहीं हो पाए, बिकॉज उसका रीज़न है वहाँ की जो आर्मी है सारे पैसे खा जाती है और जो टेररिज्म है उसका यूज करती है खुद को बढ़ाने के लिए। तो वहाँ पे जो पीपल हैं उसमें अल्टीमेटली वो सफ़र करते हैं और वो सफ़र करते रहेंगे जब तक ये डायलामा ख़त्म नहीं होता है। इसके साथ एफ सिक्सटीन अभी जो यूनाइटेड स्टेट्स ने एक्चुअली pakistan को उसके बोला कि हम आपको स्पेयर पार्ट्स के लिए दे रहे हैं, इस पे हमारे जो जयशंकर है फॉरेन अफेयर्स मिनिस्टर, उन्होंने बहुत राइटली बोला कि हमारे साथ ब्लफ मत करो, ये बेवकूफ़ मत बनाओ कि हम तुमने ये स्पेयर पार्ट्स के लिए उनको दिया हुआ है एफ सिक्सटीन के लिए, जबकि तुम जानते हो कि एफ सिक्सटीन का यूज क्यों होता है। आप सभी जानते होंगे जबकि अभिनंदन हमारे जो विंग कमांडर थे वो फ्लाइट लेकर के जब गए थे मिग ट्वेंटी नाइन लेकर के पीछा करते हुए, तो एफ सिक्सटीन था और एफ सिक्सटीन के जो बॉम्ब फोड़ा गया था उसके कुछ पार्ट्स भी मिले हैं जो उनका एक फाइटर प्लेन उड़ा दिया गया था। तो आप इससे सोच सकते हैं कि वो कितना बड़ा ब्लफ करते हैं, और जब नेशनल इंटरेस्ट की बात आती है तो यूएस कहाँ मोड़ करता है। इसलिए India को हमेशा स्ट्रांग रहना पड़ेगा, जिससे यूनाइटेड स्टेट्स और अदर कंट्रीज भी हमेशा India का साथ दे सकें, बल्कि फायदा ना उठा सकें।
आप ये वीडियो देख सकते हो, इसमें एक्चुअल यही है बिलावल भुट्टो। उन्होंने बोला कि इंडिया के ऊपर अगर आपको करना ही है, अगर डॉट करना ही है तो आप इंडिया के ऊपर करो, क्योंकि इंडिया के ऊपर ब्रह्मास, ब्रह्मोस है जो कि इंडिया का सच में ब्रह्मास्त्र है और वो उन्होंने रसिया के साथ मिलकर बनाया और न्यूक्लियर कैपेबल है। अगर उससे कुछ गलत होता है तो क्या? उसके साथ आप देख सकते हैं इमरान खान का कमेंट, इन्होंने बहुत ही रैशनली बोला है और आजकल ये थोड़े थॉटफुल हो गए, मानना पड़ेगा। इन्होंने बोला कि एक तो ये फॉरेन पॉलिसी की फेलियर है अभी के गवर्नमेंट की, और फेलियर होने के साथ इन्होंने बोला did anybody think that in इस सिचुएशन में चाइना फिगर आउट कर रहा है अपने आप को रिलेटिव रसिया और इंडिया के साथ, और pakistan को कहाँ छोड़ गया है ये दोनों के दोनों कंट्री। सच में ये क्वेश्चन है जो कि pakistan के लोगों को सोचना चाहिए बहुत ही गौर से कि आखिरकार उनका फ्यूचर जा कहाँ रहा है। जब वो चाइना से हेल्प ले रहे हैं तो चाइना उनका यूज कर रही है, रसिया उनका यूज कर रही है, और एक है इंडिया जो कि उन्हें प्रॉब्लम के टाइम पे इंडिया ने 60 लाख मॉस्किटो नेट दिया और इवन फूड के लिए और मनी के लिए इंडिया ने अप्रोच किया, पर बिलावल भुट्टो जैसे गवर्नमेंट के कुछ लोग हैं जिन्होंने पहले ही कमेंट कर दिया कि हमें कुछ नहीं चाहिए, हम तो बेटा पहले से हैं, तो अब इनको क्या ही बोलना, रहने दो। तो अब देखिए pakistan का जो डीप स्टेट प्रॉब्लम है ये मैं आपको समझाना चाहता हूँ, आप थोड़ा गौर से समझिएगा, ये हमारे एग्जामिनेशन prospective से बहुत इंपॉर्टेंट है। डीप स्टेट उसे बोला जाता है जिस स्टेट में एक्चुअली कई सारे फ्रिंज एलिमेंट होते हैं जो कि उसे कंट्रोल करते हैं। जैसे कि आप अफगानिस्तान को पहले ले सकते थे कि वहाँ तालिबान भी था और गवर्नमेंट भी थी, इसलिए कौन इसको फुल्ली फुल्ली कंट्रोल कर रहा है ये नहीं जानते थे हम। तो अभी pakistan के साथ यही प्रॉब्लम है। अब pakistan ये सोचता है कि उसकी जो गवर्नमेंट है वो सारी की सारी पॉलिसी ला रही है, लेकिन ऐसा है नहीं। वहाँ पे आर्मी जो है वो एक्चुअली पीछे से मौत पीस है जो कि गवर्नमेंट को बना के रखी हुई है, जनरल बाजवा, वो पूरे की पूरी कंट्रोल करते हैं। अब जब कंट्रोल इनके हाथ में है तो आप इनको पैसा भी चाहिए और पैसे के साथ इनको फुल कंट्रोल फ्यूचर में भी चाहिए आर्मी का कि बना रहे, क्योंकि आप अगर इलाइट्स देखोगे pakistan में कौन है तो वो होते हैं आर्मी के पर्सन जो कि हायर पोस्ट पे होते हैं वो भी। और तीसरी है वहाँ पे टेररिज्म। टेररिज्म का यूज ये लोग करते हैं ताकि ये लोग अपनी बातें रख सके और वहाँ पे जो रीजनलिज्म है उसको फैला करके रिलीजन के नाम पे वहाँ पे फायदा उठाते हैं। इसका मेन काम करती है आर्मी। अब देखिए इससे पहले बोला है कार्ल मार्क्स ने कि एक्चुअली रिलीजन जो है मासेस के लिए ओपियम है। अब ये pakistan में पूरी तरह से आपको क्लियरली दिखेगा कि वो खुद के पैर के ऊपर रिलीजन के नाम पे कैसे कुल्हाड़ी मारते हैं। इसके साथ आपका आंसर है दोस्तों, इंडिया का जो रैंक है 107 है। आपने अगर कमेंट में लिखा होगा तो आप सही हो। फ्रॉम 121 कंट्रीज देखा गया है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स इसे पब्लिश करती है और ये जो है कंट्री साउथ एशिया में वार ऑन अफगानिस्तान का भी नहीं दिया गया कि उसमें क्या सिचुएशन होगा, फिलहाल वो वर्स्ट पे है। ये क्रिएट हुआ था ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2006 में और इसके साथ इनिशियली पब्लिश किया था UN sorry United State based International Food Policy and Research Institute IFPRI इसके साथ है 206 से याद रखिएगा। और इसके साथ रहती है वेल्थ हंगर लाइफ, ठीक है, जो कि जर्मनी बेस्ड है, world hunger life. But main जो है ऑर्गेनाइजेशन वो ग्लोबल हंगर इंडेक्स है और इसके साथ जो दो सपोर्टिंग है International Food Policy Research Institute IFPRI, Wealth Hunger Life, इसके साथ जर्मन बेस्ड है जो कि जर्मन बेस्ड है, जो कि दोनों साथ में है। तो ये याद रखिएगा, ये हमारे प्रीलिम्स और मेंस दोनों में काम आएगा। और 2007 में आइस जो एनजीओ है कंसर्न वर्ल्ड वाइड, वो इसके साथ जुड़ी थी और इसकी को पब्लिशर बन गई थी। इसको जो पब्लिश करते हैं उसके साथ ये जुड़ गई थी। तो 2018 में इफरी जो है International Food Policy and Research Institute stepped aside हो गई और जो इन्वॉल्वमेंट थी इस प्रोजेक्ट की वो GHI Global Hunger Index joint project बन गया Wealth Hunger Life and Concern Wild sorry World Wide का, ठीक है, याद रखिएगा। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया, अगर आपने सही लिखा हो तो कॉन्ग्रेचुलेट्स आप सबको। सो दोस्तों थैंक यू। अगर आपने वीडियो पूरा देखा हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि मैं आप तक अच्छे से अच्छे वीडियो पहुंचा सकूं। और मेरे वीडियोस को मैंने देखा है दोस्तों, लाइक्स तो बढ़ रही है, व्यूज़ भी बढ़ी है, लेकिन सब्सक्राइबर्स नहीं बढ़ रहे हैं, तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा।